गुड इवनिंग एवरीवन, नमस्ते, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। क्या हाल चाल है आप सबकी? आपस में बातचीत हो गई हो कि मैं पटना से हूँ और मैं मार्स से हूँ, तो अब हमसे बात कर लें थोड़ी देर। जय हिंद, जय हिंद। एक बार मुझे बता दीजिएगा, आवाज़ प्रॉपर है? आप लोग ठीक से देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं? Video, audio, everything okay? Yes, everything okay. तो मुझे एक बार थम्स अप भेज दीजिए कि यस मैम सब ठीक है। यस का साइन ज़रूर भेज दें ताकि हमें समझ में आए कि चीज़ें ठीक हैं। Yes ma'am, all okay, all okay, all okay, all okay. Good evening, good evening, good evening everyone, good evening, good evening everyone. Okay, हाँ जी, जैसा आपको पता है मंडे, वेडनेसडे एंड सैटरडे। सबसे पहले तो मैं आपको सॉरी बोल दूं कि मंडे आपकी क्लास नहीं ले पाई हूँ, आ, उसका रीज़न था थोड़ा तबीयत ठीक नहीं थी मंडे को, तो इसलिए मंडे को क्लास नहीं ले पाए। और आज वेडनेसडे है, आज आपका vocabulary का क्लास रहेगा। जैसा आप जानते हैं मैं वीक में आपकी तीन क्लास लेती हूँ। एक दिन आपकी क्लास स्पोकन को रहती है, स्पोकन की रहती है, वो जो कि आपकी सैटरडे को रहेगी। ठीक है, एवरीथिंग ओके। चलिए, सब बता रहे हैं मुझे कि सब कुछ ठीक है और आप मुझे देख पा रहे हैं। थम्स अप और लाइक का बटन आपने प्रेस कर दिया है, मैं समझ गई हूँ, ऑल ओके। तो let we start the session. Yes, चलिएगा। vocabulary के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है जो भी आप वर्ड्स पढ़ा करें उन्हें समझकर, सोचकर, कैसे ना कैसे उन्हें रिलेट करके पढ़ें। अगर आप रट्टाफिकेशन में जाएंगे कि जैनी का मतलब मजाकिया, जैनी मतलब मजाकिया, तो काफी टिपिकल हो जाएगा, समस्या पैदा हो जाएगी, क्योंकि थोड़ी देर के लिए याद होगा, शायद हो सकता है थोड़ी देर के लिए भी ना याद हो। तो उस प्रॉब्लम को निपटाने के लिए हम कुछ मेथड्स का यूज करते हैं, उनमें आपका root word, grouping and mnemonics, ये सब कॉमन है। आज हम नमोनिक्स से ही देखेंगे, थोड़ा पिक्चर से रिलेट करके चीज़ों को। आपका सेशन सिमिलर रहेगा। अगर कोई न्यू है, अगर चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, तो दूसरी बार हो जाएगा सैटरडे को। एंड अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो रूल समझ लीजिए, पहले आपको सीखना है, मैं फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स आपको सिखाती हूँ, उसके बाद लास्ट में अपने आप का टेस्ट खुद ले लीजिएगा और अपने आप से पूछिएगा क्या vocabulary याद हो सकती है, क्या हम शब्दों को याद कर सकते हैं। बस देखा, सुन, आपको पढ़ वो भी नहीं करना, लिखना विखना भी नहीं है, सिर्फ मुझे सुनिए और ध्यान से सुनिए, लेकिन है ना। शुरू करें। अरे तुम्हारा पंजाब, उड़ीसा, पटना, लखनऊ रहने दो, अब अब रहने दो।
चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहला वर्ड है हमारे पास जैनी। जैनी को आप कहते हैं, जैनी का मतलब होता है कॉमिक, मजाकिया वे में आप इस वर्ड को पढ़ते हैं। अब जैनी को अगर मैं रिलेट करूं तो जॉनी लीवर आपने जरूर सुना होगा। जॉनी लीवर का जो कैरेक्टर है, अगर हम मूवीज में बात करें कि जॉनी लीवर का कैरेक्टर कैसा है, काफी मजाकिया है, हम कह सकते हैं क्लॉन, कॉमिक कह सकते हैं कि बहुत मजाकिया, हंसी मजाक का ही तो वो कैरेक्टर, अ, प्ले करते हैं बॉलीवुड में। तो हमने देखा होगा जैनी को दो सेकंड के लिए हम जॉनी लीवर से रिलेट कर लेंगे और जॉनी से हमें रिलेट हो जाएगा वर्ड क्लोन या फिर कॉमिक, है ना। अगर हम एंटोनिम की बात करें तो सीरियस हो गया। तो मुझे लगता है पहला वर्ड बहुत सिंपल था कि जैनी जॉनी से रिलेट किया हमने, तो मजाकिया, ह्यूमरस, कॉमिक, क्लोन, ये वर्ड हमें रिलेट हो जाएंगे। क्या कहते हो, जैनी का मतलब क्या होता है? मजाकिया होता है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ती हूँ। वर्ड है मेरा पॉलेमिक। पॉलेमिक का मतलब होता है बहस करना, आर्ग्यूमेंट हो जाना, जहां विचार आपके किसी से नहीं मिल रहे हैं, है ना, और जो कि बहुत नॉर्मल है, किसी के भी किसी से विचार नहीं मिलते। तो जब विचार नहीं मिलते तो वो जो सिचुएशन क्रिएट हो जाती है ना आर्ग्यूमेंट्स की, बहस करने की सिचुएशन, उसके लिए आपके एग्जाम में वर्ड आता है पॉलेमिक। आप रिलेट कैसे कर सकते हैं? एग्जिट पोल वगैरह का ये आपने सुना होगा, एक फोटो यहाँ पर लगा हुआ है, पोल से आप इसे रिलेट कर सकते हैं। जो, अ, राजनीति में, अ, जो भी पार्टीज के लिए लगाया जाता है कि हाँ कौन सी पार्टी जीत रही है, कौन सी हार रही है, कितनी सीट उसने जीती, जैसे कि अभी यूपी में सबसे ज्यादा चल रहा है, है ना। तो इसके दौरान जैसे ही एग्जिट पोल दिखाते हैं, है ना, तो एग्जिट पोल दिखाने के समय पर दो चार लोगों को बैठा लेते हैं कुर्सी पे, दस लोगों को, सब ये, अ, बहस करते रहते हैं आपस में। तो एग्जिट पोल के नतीजे देखकर तो भड़कते रहते हैं दूसरे की, हाँ दूसरी पार्टी जिसको हरा हरा दिखा दिया वो कहेंगी कि ये तो खराब है, नकली है। तो ये पूरा का पूरा मुद्दा दो चार लोगों को कुर्सी पे बैठा लेना और बहस में कन्वर्ट हो जाता है। तो हम बोलेंगे पोल से रिलेट कीजिएगा पॉलेमिक, या फिर एग्जिट पोल के दौरान, मतलब पोल क्या होता है, जिस चुनाव में आप, अ, वोट देते हैं उसे भी पोल कहते हैं। तो माइक पर घूम रहे हैं लेकर और सब आपस में क्या कर रहे हैं, बहस कर रहे हैं, नहीं ये नहीं जीतेगा वो जीतेगा, है ना। ये सब क्या रहता है, इसका रिलेशन किससे है, आर्ग्यूमेंट से रिलेटेड है या फिर कंट्रोवर्सी। कंट्रोवर्शियल वर्ड को हम ऐसे भी रिलेट करते हैं कि कंट्रोवर्शियल, ये पर्सन बहुत कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट देता है। लाइक बॉलीवुड में हम कहते हैं कंगना रनौत, अ, बहुत कंट्रोवर्सी, अ, जितना सबसे ज्यादा कंट्रोवर्सी में रहती है फिलहाल आज के तौर पर। तो बहुत सारे पर्सन हैं जो जानबूझकर ऐसे किसी टॉपिक को उठा लिया जहां पर आर्ग्यूमेंट की जा सकती है, तो हम आर्ग्यूमेंटेटिव या कंट्रोवर्सी वर्ड यहाँ पर रिलेट कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ पहला वर्ड आपको याद हो गया होगा। वर्ड आपका पॉलेमिक है। एग्जिट पोल के दौरान जो भी रिजल्ट आने होते हैं सब आपस में क्या करते रहते हैं, बहस करते रहते हैं।
फर्स्ट वर्ड क्या था गाइस? जैनी, है ना। कैसे रिलेट किया हमने? जोनी से रिलेट किया था कि जोनी क्या है, बड़ा ही हंसी, हाँ मतलब हंसी मजाक वाला कैरेक्टर प्ले करता है, क्लोन बोला या फिर हम उसको ह्यूमरस बोलते हैं, है ना, थोड़ा जोकिंग से वे में बोलते हैं। सेकंड वर्ड है आपके पास पोल से रिलेटेड। पोल, एग्जिट पोल के दौरान जो भी रिजल्ट आता है सब आर्ग्यूमेंट करते हुए नजर आते हैं। ठीक है, मैं बहुत क्यूट लगती हूँ, okay thank you. Next word देखिएगा प्रीडिकमेंट। वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आपका आता है। प्रीडिकमेंट का मतलब होता है टोटल कंफ्यूजन, ऑफस्केशन का सिचुएशन, है ना। जैसे मैं बोलूं, अब आपके सामने कंफ्यूजन वर्ड तो है, आपने ये वर्ड भी देखा होगा ऑफस्केशन। ऑफस्केशन कि आप फंस गए हैं, तो ऑफस्केशन एक वर्ड है इसका। कंफ्यूजन भी इसका एक सिनोनिम के रूप में आप देख सकते हैं। डायलेमा का सिचुएशन की यार मैं तो समझ ही नहीं पा रहा, उधर या इधर, डायलेमा समझते होंगे आप, है ना। और ऑब से आप रिलेट कर सकते हैं, ऑब्सक्योर वर्ड भी। वर्ड देखिएगा प्रीडिकमेंट, याद कैसे करें मैम? प्रीडिकमेंट का मतलब कंफ्यूजन, ये तो ठीक है। देखिए याद कराती हूँ, हिंट देती हूँ आपको। प्री प्लस डिसीजन, इस लड़की को कोई डिसीजन लेना है तो डिसीजन लेने से पहले, है ना, क्या लेने से पहले? डिसीजन लेने से पहले। देखिएगा कोई डिका डिसीजन, कोई डिका डिसीजन, प्री मतलब पहले, किसी भी डिसीजन से लेने, लेने से पहले, किसी भी डिसीजन को लेने से पहले एक सिचुएशन बनती है आपके माइंड के अंदर, प्रीडिकमेंट, कंफ्यूजन, टोटली आप एकदम ब्लैंक हो जाते हैं कि क्या करूं। तो जब आपको समझ नहीं आता क्या करूं तो सिचुएशन कौन सी हुई? प्रीडिकमेंट। तो प्रीडिकमेंट का मतलब क्या होता है? कंफ्यूजन होता है, डायलेमा होता है, ऑब्सक्योर होता है, ऑफस्केशन होता है या फिर कंफ्यूजन होता है। प्रैक्टिस, हाँ वीक में एक दिन प्रैक्टिस करवाया करेंगे, डोंट वरी। इस बार मंडे को क्लास नहीं ले पाए थे तो एक प्रॉब्लम थी, पर आगे से वीक में एक क्लास में मैं खुद सोच रही हूँ ऐसा कि प्रैक्टिस की क्लास लिया करें। लास्ट आपकी क्लास मैंने प्रैक्टिस की ली थी जी। नेक्स्ट देखिए जानी हमने, उसके बाद अभी प्रीडिकमेंट। अगले वर्ड की तरफ जाते हैं। वर्ड है हमारे पास क्वांड्री। क्वांड्री का मतलब भी सिमिलर होता है, प्रीडिकमेंट ही होता है, डायलेमा ही होता है। अब एक वर्ड और हमें ऐड करना पड़ गया क्वांड्री। क्वांड्री का रिलेशन किससे हुआ? देखिए मैं याद कराती हूँ दो मिनट के लिए। मान लो कि आपके घर पर आ, मम्मी ने आपको बोला कि दूध ले आ, और आप दूध लेने के लिए निकले, है ना। तो उसके बाद आपने फील किया, मार्केट में आप गए, दो चार डेयरी की दुकान थी, तो आपने सोचा कि किससे दूध लेने को बोला, पता नहीं मम्मी कुछ कह तो रही थी कि उससे लाई हो, पर यहाँ तो बहुत सारी डेयरी की दुकान है, है ना। तो आपको दूध लेने भेजा था, जस्ट इमेजिन यार, मतलब सोच लो, ऐसे सोचोगे तो दो सेकंड बाद अपने आप उसका एक इमेज सेट हो जाएगा, फिर आप कभी भी उस वर्ड को भूलेंगे नहीं, और जब आपको ऑप्शन में नजर आ जाएगा ना फिर तो पक्का नहीं भूलेंगे, है ना। तो क्वेंडरी क्या होता है कि जब आपको दूध लाने को बोला, आप मार्केट में जाते हैं और आप सोचते हैं कौन सी डेयरी, कौन सी डेयरी से दूध लूं, कौन डेयरी, कौन सी डेयरी, समझ नहीं आ रहा। मम्मी ने बोला तो था सतपाल या रामपाल या किससे लेना था, लेना तो था किसकी दुकान से लेना है, तो इट्स अ टोटल आपके लिए डायलेमा हो गया कि क्या करूं। तो जब समझ नहीं आता कौन सी डेयरी से दूध लेना है, तो ये वर्ड भी आपका किससे रिलेटेड हो गया, कंफ्यूजन से रिलेटेड हो गया है, ऑफिस्केशन से रिलेटेड हो गया है, ऑब्स्क्योर से रिलेटेड हो गया है, प्रीडिकामेंट से रिलेटेड हो गया है, मैं बोलूंगी क्वांड्री से रिलेटेड हो गया है। तो सारे वर्ड मुझे लगता है आपको रिलेट होने चाहिए। बताइए लास्ट वर्ड कौन सा था? विकास बाबूजी पढ़ ले, है ना, इससे क्या फर्क पड़ेगा, तेरी जिंदगी पे कौन सा फर्क पड़ने वाला है कि मैं सिंगल हूं या नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ना, है ना। तो ऐसे क्वेश्चन का आंसर जान के भी क्या करना है, इससे अच्छा पढ़ाई कर ले। First time I am watching your channel या interest, okay thank you so much जी अरुणिंदा जी। अगर आप फर्स्ट टाइम लाइव क्लास ले रहे हैं, बहुत अच्छा। मैं, मुझे तो लाइव क्लास में ही सबसे बेटर लगता है। मतलब अगर आप ये सोचते हैं कि टीचर आपके साथ इंटरेक्ट कर पाए, तो मुझे सबसे बेस्ट सिचुएशन लगती है कि आप लाइव ही देखें। बाकी बाद में तो वीडियो खैर देख ही लेते हैं, कोई टेंशन नहीं है, जिसको भी जैसे भी पढ़ना होता है। हाँ, आज चॉकलेट डे के डे है तो क्या करें, चॉकलेट डे है तो भेज देते हैं आप लोग चॉकलेट, खा लेते हैं हम, बाकी हम खाते नहीं हैं चॉकलेट। थोड़ा एयरफोर्स का बेटा अभी बात शुरू हुआ है ना, अभी बता देंगे, बीच में आ जाएगी कहीं ना कहीं आज। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप मेरा vocabulary का कोई भी बैच ले सकते हैं, तो डोंट वरी अबाउट दैट। करें, देखिएगा हो गए कुछ यहाँ पर आपके फोर वर्ड्स हो जाते हैं। चलिए आ ही गया वो बच्चा क्वेश्चन कर रहा है बीच में। आप vocabulary या कॉम्प्रिहेंशन का कोई भी बैच ले रहे हैं, अब भी मेरा नया बैच शुरू हुआ, अब भी आप Ocean Gurukuls के एप्लीकेशन पे जाइए, वहां से बैच परचेज कर लिए, अगले दस पंद्रह दिन करिएगा, उसके बाद मत करिएगा, उसके बाद फिर रिकॉर्डेड करिए, फिर लाइव का कोई मतलब ही नहीं है ना, क्यों पैसे ज़्यादा लगाने। इसके बाद स्पोकन का बैच बिल्कुल अभी रिसेंटली आ रहा है, ट्वेल्थ ऑफ फरवरी। आपके आसपास अगर किसी को भी इंग्लिश सीखने का एकदम बेसिक से कि बोलना पढ़ना लिखना समझना नहीं आता तो वो स्पोकन का बैच ले। लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अगर आप हैं और आप तैयारी कर रहे हैं, नियर अबाउट आपका कोई भी एग्जाम है, लाइक आप डिफेंस का एग्जाम बोलें, एसएससी से रिलेटेड आपके कितने भी एग्जाम हैं, तो आप फिर vocabulary का ही लें, ठीक है। अमन सर को आप बहुत अच्छे से जानते होंगे, ग्रामर का सर का बैच ले सकते हैं इंग्लिश के लिए। नेक्स्ट देखिएगा वर्ड है हमारे पास टाइमरस। टाइमरस का मतलब होता है फियरफुल, है ना, डरावना सा, जो डरा दे। अब मान लो आपको फील हो, मैं जस्ट फॉर एग्जांपल, मैं ऐसा कुछ नहीं चाह रही कि आपके आसपास टाइम बॉम्ब लग जाए, पर फिर भी अगर ऐसा आपको लगे कि आप कहीं पर हैं, मॉल में हैं, घर में हैं, इन एनी सिचुएशन आपको फील हो कि टाइम बॉम्ब, देखिए ये बॉम्ब के साथ ना टाइम बॉम्ब, टाइम चलता रहता है ना उसमें, टिक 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 टिक, मूवीज में हम देखते हैं।
तो कैसा सा लगता है जैसे ही वो ऐसा काउंटिंग शुरू हो जाती है ना, फाइव फोर थ्री, दिल की धड़कनें बढ़ने लग जाती हैं और डरावना सा माहौल कि फट गया ये तो आदमी उड़ गया। तो हम बोलेंगे टाइमरस टाइम बॉम्ब से रिलेट कर लो, जो टाइमिंग चलती रहती है वो बहुत ही फियरफुल सिचुएशन रहती है। तो मैं कहना चाहती हूँ टाइमरस का मतलब हो गया फियरफुल। अगर उल्टे में जाएं तो हम bold, it's very simple word, courage से बना, क्रेज से साहस से बना। And the next one is dauntless. Dauntless को करने का भी बहुत आसान तरीका है। डॉन्ट मतलब कि डांट, जैसे किसी की डांट से ना डर नहीं लगता, लेस, डांट से डर ही नहीं लगता, तो वो डॉन्टलेस है कि मुझे फर्क नहीं पड़ता। तो हम कह सकते हैं वो पर्सन बहुत ही बोल्ड है, उसे डर ही नहीं लगता किसी से। आवाज प्रॉपर है ना? ऐसा क्यों लिख रहे हैं, एक बार बता दीजिएगा, सब ओके है ना? All okay, right. बच्चे आपके ही किसी के एक बच्चा जो लिख रहा है कि मैम आवाज नहीं आ रही, तो वो आपकी दिक्कत है, वैसा कुछ नहीं है कि मेरे पास नहीं, मेरे पास से आ रही है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखिएगा, जर्मन। अब इसमें हम जैसे ही देखते हैं ना, इस वर्ड में एक कहानी बैठ जाती है, हम तुरंत याद करते हैं कि जर्मन। अब जर्मन से रिलेटेड क्या हो सकता है वर्ड, आपके दिमाग में ऐसा आता होगा ना कि है तो जर्मन सा कुछ, जर्मनी, इसका मतलब कोई देश वेश का नाम तो नहीं है। तो आप ये रिलेट करना शुरू कर देते हैं कि पक्का गारंटेड है कि अगर जर्मन है, ये वर्ड पढ़ने में जर्मन लग रहा है, तो इस वर्ड का रिलेशन, इसका, इसका संबंध, इसका रिलेशन पक्का जर्मन से ही होगा। एक्चुअली आप जो ये सफर तय करते हैं ना कि इसका संबंध जर्मन से होगा, वो जो बीच में संबंध वर्ड आया, जो रिलेशन वर्ड आया, वही इसका मीनिंग होता है रेलेवेंट, या फिर आप बोल सकते हो रिलेटेड। कि जैसे आपके मन में आए जर्मन किससे रिलेटेड हो सकता है, किससे रिलेटेड हो सकता है, तो आप सोच ही गलत रहे हैं। आपके क्वेश्चन में ही आपका आंसर है जर्मन का मतलब रेलेवेंट ही होता है। उल्टे में मैं जाऊं तो irrelevant, obviously I R prefix लगाने से वर्ड नेगेटिव हो जाते हैं, और इररिलेटिव, रिलेटिव का उल्टा भी कि रिलेट नहीं करता, इरिलेट करता है, है ना, तो इररिलेटिव वर्ड भी रिलेट कर सकते हैं आप। उम्मीद करती हूँ जर्मन वर्ड आप कभी नहीं भूलेंगे। जर्मन का रिलेशन किससे होता है? रिलेटेड से होता है, संबंधित से होता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखिएगा, वर्ड है हमारे पास वेंडेटा। वेंडेटा का मतलब होता है फ्यूड सिचुएशन, मतलब कि बहुत पुश्तैनी झगड़ा चल रहा है, बहुत तकड़ी कहानी, पुश्तैनी झगड़ा तो झगड़ा, झगड़ा तो चलता ही रहता है सब लोगों के बीच, पर ये चल रहा है पुश्तैनी झगड़ा। पुश्तैनी समझते हैं जो मतलब अनुवांशिक रूप से ऐसा कि दादा पापा से आगे बच्चों तक पहुंच गया, कि फैमिलीज के बीच में बहुत लड़ाई थी, तो पुश्तैनी झगड़ा हम कह सकते हैं, लाइक, है ना। तो देखिएगा क्या हुआ, तो यहाँ पर एक किसी पर्सन की दादा परदादा की वैन थी, है ना, वैन मतलब गाड़ी थी, यही कह सकते हैं, गाड़ी थी।
और उसके दो तीन बच्चे थे जो भी, तो वो अचानक से उसको हार्ट अटैक आ जाता है, वो पर्सन मर जाता है। अब उनके घर में एक वैन है, मतलब कि एक गाड़ी है, तो अब वो पहले से बताते कि तू रख लियो मेरी वैन, या देता वैन देता, ये किसको देता गाड़ी पता नहीं, पर उनके जाने के बाद अब उस वैन के ऊपर वेंडेटा हो चुका है, इतना झगड़ा हो चुका है कि दुश्मनी पर उतर आए हैं जितने भी भाई हैं, जितने भी उनके रिलेटिव हैं, उस वैन के चक्कर में, कार के चक्कर में कि नहीं नहीं ये कार मैं रखूंगा पिताजी की, नहीं मैं नहीं मैं रखूंगा, तो आपस में भाई भाई लड़ने लग गए हैं। तो ऐसा हम सोचेंगे तो याद हो जाएगा। तो वैन देता, वैन तो तब देता, पहले ही मर गया है, तो इसका मतलब ये हुआ अब उस वैन के ऊपर क्या चल रहा है, झगड़ा चल रहा है, लड़ाई चल रही है। डोंट वरी, मैं अभी आपको रिवीजन दूंगी तो आप उसमें एकदम आपको क्लियर हो जाएगा, याद हो जाएगा। वेंडेटा का मतलब होता है पुश्तैनी झगड़ा, फ्यूड या फिर क्वारल, है ना। अब उल्टे में जाएंगे तो शांति, ऑब्वियसली पीस या हार्मनी को हम इसको बोल सकते हैं। पीस मतलब शांति, हार्मनी, हार्मनी रिलेशंस कहते हैं, जैसे हार्मोनियम शांति, ऐसे रिलेट कर सकते हैं आप। हार्मनी रिलेशंस कैसे होते हैं, पीसफुल रिलेशन होते हैं जब आपस में अच्छे रिलेशन हो, ठीक है। अगला वर्ड देखते हैं ड्रैब। ड्रैब का मतलब होता है एकदम मतलब बोरिंग सा, या फिर हम कह रहे हैं एकदम उदास से हैं हम, कलरलेस से, नीरस से प्रतीत हो रहे हैं। तो जब हम रब से कहते हैं ना कि रब के सामने दुआ करने लग जाते हैं ना, ड्रैब, रब के सामने दुआ, रब के सामने, रब को याद कब करता है बंदा? खुशी खुशी में ना कोई याद नहीं कर रहा, खुशी में तो रब को कोई याद नहीं कर रहा। ये हम रब को जब याद कर रहे हैं, ड्रैब जब कर रहे हैं, जब हम उदास हैं, नीरस सा प्रतीत हो रहा है हमें अपनी लाइफ में, फीका सा लग रहा है, डाउन कास्ट, डाउन कास्ट का मतलब अनहैप्पी सी सिचुएशन कि यार मजा नहीं आ रहा है, तो हम उस टेंशन में, उस दुख में, नीरस से जीवन में हम रब को याद करते हैं और बोलते हैं ड्रैब वर्ड। ड्रैब का मतलब क्या होता है? ड्रैब का मतलब होता है फीका, नीरस, डाउन कास्ट, अनहैप्पी। डाउन सा फील करते हैं ना जब कि यार अच्छा नहीं लग रहा कुछ भी, तो रब याद आ जाता है। तो ड्रैब का मतलब क्या होता है? डाउन कास्ट होता है, फीका होता है, ठीक है। आगे आगे वर्ड्स की तरफ जाती हूँ। वर्ड है हमारा रेट्रीब्यूशन। रेट्रीब्यूशन, रात्रि मतलब रात्रि, रात्रि को ये क्या है? भूत। देखिए मूवीज में हमने देखा होगा, वैसे भूत वूत पता नहीं होते हैं नहीं होते, पर नहीं होते हैं ना, पर मूवीज में हमने देखा होगा ना, भूत ना अपनी मर्जी से कभी कुछ नहीं करता। पहले उसकी जो स्टोरी निकल के आती है, पहले उसके साथ कुछ गलत हुआ होता है, फिर वो भूत बनता है, आत्मा बनता है, फिर वो रात में निकलता है, रात्रि में भूत क्या लेने निकलता है? बदला।
एंड में समझ में आता है, पूरी मूवीज तो दिखा देते हैं हु हा हु, लेकिन एंड में समझ में आता है कि उस भूत के साथ कुछ गलत हुआ होता है तो वो अपना रिवेंज लेने आया था। तो भूत वूत ना बेचारे ऐसे किसी को नहीं मारते, बहुत शरीफ होते हैं, तो वो मारते या फिर किसी को नुकसान इसलिए पहुंचाते हैं क्योंकि वो लेने आते हैं बदला, रिवेंज लेने आते हैं, एवेंज बनने आते हैं, वेंजियंस आप इसको कह लीजिए। अब इस वर्ड को बोलूं या इस वर्ड को बोलूं या फिर एवेंजर बोलूं, मुझे बताइएगा। सब कॉमन वर्ड है, वेंज बोलूं, रिवेंज बोलूं, वेंजियंस बोलूं, the common word is venge here. That word is related to what attribution की हाँ आ, मुझे तेरे से बदला लेना है, ठीक है। इस बदले की भावना के लिए इंग्लिश में आपको एक vocabulary याद करना है, रेट्रीब्यूशन। रेट्रीब्यूशन का मतलब हो गया बदला, राइट। सबको याद हो गया? अब मैं दस वर्ड आपसे पूछूंगी, आप फटाफट आंसर देंगे, मैं रिवीजन दे रही हूं, जल्दी से बताओ। पहला वर्ड क्या है हमारा? जैनी। यहां नहीं देखेगा कोई भी। जैनी को रिलेट हमने कैसे किया था? जॉनी लीवर से रिलेट किया था, है ना। जॉनी लीवर कैसे हैं? बहुत ही क्लाउन टाइप के हैं, कॉमिक टाइप के हैं, मजाकिया टाइप के हैं, ठीक है। सबको याद है? फटाफट जल्दी फटाफट बताइएगा। नेक्स्ट वर्ड मुझे बताइए, पॉलेमिक। पोल के दौरान क्या होती है? Amit, Priya, Suryanshi, very good, Farz, Kajal Kumari, Hrithik, god gift. क्या गॉड गिफ्ट, क्या पूछ रहे हो? गॉड गिफ्ट रिकॉर्डेड बैच भी ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं, कोई टेंशन थोड़ा ना, जिसका जैसा ठीक लगे। देखिए अलग अलग टाइप के बच्चे होते हैं, किसी को अपना सिलेबस दो महीने में पूरा करना है, किसी को आराम से चार पांच महीने में करना है, तो टोटली डिपेंड्स ऑन यू यार, इसमें इसमें कोई दिक्कत नहीं है, हर हर तरीके के। नमस्ते जी, नमस्ते। कंट्रोवर्सी से रिलेटेड है। अरे आंसर लिखने को बोला रितेश, अभिषेक, राजीव, पूनम, बहुत बढ़िया। इसके अलावा भी तो बच्चे हैं। ये चार्ट रेट इतना रिड्यूस क्यों, कुछ खास है क्या आज? आर्ग्यूमेंट करना, बिल्कुल बहस करना, कंट्रोवर्शियल, वेरी गुड। पोल जब होता है, एग्जिट पोल के दौरान जब वो आंकड़े दिखाते हैं ना, तो इकट्ठा कर लेते हैं, पांच सात लोगों को कुर्सी पर बैठाते हैं और वो आपस में क्या करना शुरू कर देते हैं, कंट्रोवर्सी या फिर आर्ग्यूमेंट, राइट। चलिए थर्ड वर्ड की तरफ बढ़ती हूँ, जल्दी से फटाफट बताइएगा मुझे। प्री डिकमेंट का मतलब क्या होता है? प्री डिसीजन, डिसीजन से पहले की जो सिचुएशन है, टेल मी स्टूडेंट्स क्या होती है डिसीजन लेने से पहले? हम कंफ्यूज रहते हैं मैम, तो प्री डिकमेंट का मतलब होता है कंफ्यूजन। नेक्स्ट वर्ड है क्वांडरी। माँ ने बोला दूध ले आ, आप वहां पर जाके कंफ्यूज जाते हैं, कौन सी डेयरी का नाम लिया था याद नहीं आ रहा यार कौन सी है ना, तो क्वांडरी का मतलब होता है वही से फिर से डायलमा। नेक्स्ट वर्ड है हमारा टाइमर, टाइमर याद आया, बॉम्ब वाला जो टाइमर, जैसे जैसे बजता है ना डर बढ़ता रहता है, है ना, सांसें फूलती रहती है कि यार बस पता नहीं भड़ाम होने वाला है, कुछ ना कुछ उड़ जाना है अभी, है ना। तो टाइमरस का मतलब होता है फियरफुल। अगला वर्ड है जर्मन। जर्मन वर्ड का रिलेशन किससे हुआ? रिलेशन से हुआ। हमारे क्वेश्चन में ही हमारा आंसर है German word is related to relevant या फिर रेलेवेंसी, किसी चीज से किसी चीज को मिलाना। नेक्स्ट वर्ड है वेंडेटा। वेंडेटा, वैन के ऊपर क्या हो रही थी? लड़ाई हो रही थी, है ना, फ्यूड या फिर क्वारल, एफ ई यू डी, इस वर्ड का रिलेशन होता है लड़ाई से, हॉस्टिलिटी से, आ, आपस में झगड़ा, बहुत तकड़ा झगड़ा चल रहा है, तो हम उस केस में वर्ड यूज करते हैं वेंडेटा, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा रब। रब को कभी याद करते हो? खुशी में नहीं करते हो भाई, उदास हो, नीरस हो, बोरिंग सा फील हो रहा है, डाउन कास्ट सा, कलरलेस सी जिंदगी हो गई है, तो हम सोचते हैं भगवान कुछ कर दे, हमारे लिए भी कुछ लिख दे, तो हम बोलते हैं वेंडेटा, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। वर्ड है रेट्रीब्यूशन। बहुत ही प्यारा वर्ड है, इतनी प्यारी सी भूत है यहाँ पर, आप सबको शायद पसंद आई होंगी। कोई सा भी ले लो बेटा, क्यों इतना परेशान हो रहा है? 899 ले लिया, 999 लाइव देखना है तो लाइव लो, 999 वाला रिकॉर्डेड है, 899 क्यों परेशान हो रहा है, क्या हो गया ऐसा? हाँ, भूत बहुत प्यारी सी है। रात्रि में भूत, भूतों को कोई शौक नहीं है भैया मारने का, सही बता रही हूँ। वो बेचारे अपना बदला लेने आते हैं। क्या लेने आते हैं? अपना रिवेंज लेने आते हैं। एवेंज बोले, रिवेंज बोले, है ना। एवेंजर आपने मूवी देखी होगी, एवेंजर में भी क्या है, वो लोग बदला ही लेते हैं, क्या कहते हो? नेक्स्ट वर्ड है हमारा, चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्ड है हमारे पास शिवालरस। शिवालरस का मतलब होता है शिवाजी। शिवाजी कैसे थे? देखिए दो तरीके से इस वर्ड को यूज किया जाता है। एक तो हम कह दें उदार, एक तो मैं वर्ड बोल सकती हूँ उदार, जो दूसरों का भला करते हैं ऐसे पर्सन। दूसरा बहादुरी के लिए भी ये वर्ड यूज किया जाता है। वैसे इन पे ना दोनों ही सूट कर जाएंगे, हम दोनों ही सूट कर लेते हैं कि शिवाजी, शिवालरस, उनके अंदर दोनों गुण थे। वो कॉर्टियस भी थे, कॉर्टियस का मतलब हो गया उदार, है ना। कोर्ट में, कोर्ट मतलब न्याय वाले जगह पर, कोर्ट में वो न्याय संगत थे, न्याय संगत थे, काइंड थे, ऐसा नहीं कि अपने पक्ष का ही ऐसा कुछ करना है। कोर्ट में अच्छे उदार थे, सही निर्णय देते थे, तो इसलिए हमने उसको कोर्ट से रिलेट कर लिया। फेथफुल कह लें, या फिर इसका दूसरा सेंसेस आएगा आपका बहादुरी निकलकर, ब्रेव निकलकर, तो वीर और सभ्य भी आप इन्हें कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इसके एंटोनिम में कोवार्ड, कायर या फिर डेस्टर्ड, इसका मतलब भी क्या होता है, एकदम कमजोर टाइप के पर्सन, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास, उससे पहले मैं बता दूं, अगर आपको मेरा कोई भी पेड बैच चाहिए तो आप Ocean Gurukuls की एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, वहां से आपको मिल सकता है। इस पे कहीं ना कहीं नंबर भी जरूर होगा, तो आप उस नंबर पे भी कॉन्टेक्ट कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। सर के बैचेस भी आप ग्रामर के लिए ले सकते हैं, आप सर को जानते होंगे, सर का खुद का चैनल भी है इंग्लिश विद द्राविड़ सर। अगला देखिएगा वर्ड फर्वेंट। फर्वेंट का रिलेशन क्या होता है? फर्वेंट का मतलब होता है एंथुसियास्टिक, बहुत जोश और उत्साह में। देखिए फर्वेंट लाइक सर्वेंट, ऐसा सब बोलने में लग रहा है फर्वेंट सर्वेंट, बोलो मेरे साथ। बोलने से बिल्कुल भी आपका गला खराब नहीं होगा, आपको आ, कुछ भी नहीं होने वाला ना, एकदम आप ठीक रहेंगे अगर आप बोल देंगे तो। फर्वेंट सर्वेंट, कितने लोगों ने बोला पता नहीं। आप बहुत डेंजरस हो। अरे यार ऐसा मैंने क्या कर दिया भाई, ऐसे ऐसे वर्ड मत बोला करो, डेंजरस। कोशिश तो है डिफेंस लवर जी कि आ जाएगा, बाकी हम कोई भगवान तो है नहीं, लिख के तो नहीं दे सकते। क्यों भाई, कभी जहर डेंजरस ऐसे कैसे शब्द यूज करते हो आप? अच्छा बताइएगा, अभी तक जितना भी आपने सीखा, दस ग्यारह वर्ड आप सीख चुके हैं, वो सारे के सारे वर्ड दिमाग में ना, क्योंकि दिमाग में रखना, क्योंकि अभी थोड़ी देर बाद ही बस मैं आपकी क्विज कराऊंगी, उसमें आपको हंड्रेड परसेंट स्कोर करना है। मैं हमेशा कहती हूँ इंसान को बड़े बड़े इरादे, बड़ी बड़ी मंजिल, ये ठीक है यार वो बात की बात है, बड़ी मंजिल पाने के लिए रोज छोटी छोटी मंजिल तय करनी पड़ेगी, आपके बीच में रास्ता आएगा, छोटी छोटी दूरी आपको तय करनी पड़ेगी, तो उस दूरी को तय करने का एक आज भी शुरुआत कर लीजिए। मैं हमेशा कहती हूँ जब भी आप पढ़ें, पढ़ने के बाद अपना जजमेंट जरूर करें कि आपको कितना आता है, वो खुद से भी कर सकते हैं और मेरे साथ भी कर सकते हैं, मैं करवाती हूँ। बोल दिया सबने, फर्वेंट मतलब कि सर्वेंट। सबको कैसे सर्वेंट पसंद आते हैं? ऐसे ऐसे एकदम चीयरफुल, जोश उत्साह में। वो बोले जी, मालिक बोले मुझे सांभर खाना है, जी सर रेडी। अगर मालिक ने कह दिया मेरा बैग उठा, जी sir ready, yes sir, yes sir, एकदम ऐसा सर्वेंट होना चाहिए, फर्वेंट टाइप का। तो हम कह सकते हैं एंथुसियास्टिक, एकदम एनर्जेटिक, एकदम चीयरफुल तरीके से रहने वाला, खूब एनर्जी में काम करने वाला, एंथुसियाज्म जिसके अंदर बहुत ज्यादा हो, उसको कहते हैं फर्वेंट। फर्वेंट का मतलब हो गया फटाफट, फर्वेंट जो फटाफट काम करता है उसे जोशीला हम कह सकते हैं, ठीक है। उल्टे में हम जाएं तो इनडिफरेंट, मतलब ऐसे ही यार नहीं, मतलब लेजी से तरीके का। डिसपैशनेट, पैशन होना अच्छी बात है, डिसपैशनेट कोई पैशन नहीं, एकदम डल है, मोनोटोनस टाइप का है ना, उसको एनर्जी वेनर्जी से तो काम करना ही नहीं है, एकदम उदास तरीके से अपना लाइफ को जिए जा रहा है, उसे हम डिसपैशनेट भी कह सकते हैं, ठीक है। फॉरवेंट याद हुआ। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ती हूँ। वर्ड है हमारे पास क्राफ्टी। इस क्राफ्टी को वैसे आपको लोमड़ी से रिलेट नहीं करना, पर कनिंग से रिलेट कर सकते हैं ना। लोमड़ी को हम कहते हैं ना cunning, craft, craft, craft person, ये हमने सुना होगा, क्राफ्ट्समैन। तो वो क्या होते हैं भैया? एयरक्राफ्ट चलाना है, फॉर एग्जांपल क्राफ्ट से रिलेट करो, एयरक्राफ्ट। एयरक्राफ्ट चलाने वाले लोग क्लेवर होने चाहिए, इंटेलिजेंट होने चाहिए, ऐसी किसी को भी बैठा दो, ले तू जहाज में बटन दबा दियो और ले जाइए ऊपर, ऐसा तो कुछ नहीं होने वाला है। पता लगे वो ऊपर ले जाने की बजाय बहुत ऊपर ले जाए सबको। तो ऑब्वियसली दिमाग की जरूरत है, क्लेवर होना पड़ेगा। तो एयरक्राफ्ट से रिलेट कर लो या तो, या फिर क्राफ्ट है ना, कला से रिलेटेड वर्ड है। क्राफ्ट पर्सन वो होते हैं जो डिफरेंट, उनके अंदर कोई स्किल हो, आ, कोई उनके अंदर कोई टैलेंट हो अलग तरीके का, उसे क्राफ्ट से रिलेट करते हैं ना। तो क्राफ्टी वो पर्सन हुए जो क्राफ्ट करते हैं, और क्राफ्ट करते हैं मतलब कि डेफिनेटली उनके पास स्किल है, चालाक है, क्लेवर है, कनिंग है, है ना। इसका उल्टा देखिए, अब इस वर्ड को हम बोलेंगे कि दो मैम नेगेटिव है, पॉजिटिव वर्ड है। बच्चे पॉजिटिव तरीके से भी काम करता है कि किसी को बोलेंगे क्राफ्टी, इसका मतलब वो काम में बहुत अच्छा है ना, चालाक टाइप का, ऐसा बोल ले। अब हम किसी किसी को ऐसे ना बहुत तेज है, देखिए तेज होना अच्छी बात है, पर इसी को मैं ऐसे बोल दूं कि बहुत तेज है वो लड़की, तो इसका मतलब मैं कुछ नेगेटिव सेंसेस में कुछ कह रही हूँ। तो दोनों तरीके से वर्ड यूज किया जाता है, ठीक है। क्राफ्टी, चालाक, कनिंग के सेंस में आप बोलेंगे। अगला वर्ड देखेंगे जिटरी, बड़ा ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, स्टार लगा लीजिएगा। जिटरी का मतलब होता है नर्वस, घबराया हुआ। देखिए जब भी कोई पर्सन एग्जाम देने जाता है, फॉर एग्जाम्पल एग्जाम देने जाता है, किसी जंग पे जा रहा है, कोई भी यार किसी भी टाइप की कंपटीशन में जा रहा है ना, लड़ाई का भी हो सकता है, आ, डांस का हो सकता है, सिंगिंग का हो सकता है, किसी भी टाइप का कंपटीशन हो, तो वो घबराया हुआ रहता है। लेकिन जो दूसरे हैं या घर वाले हैं सब आसपास, सब क्या कहते हैं, ऑल द बेस्ट। क्या होगी? जीत, जीत तेरी, मतलब तेरी, जीत तेरी होगी, जीत होगी तेरी। सब फैमिली एंड ऑल फ्रेंड्स सब क्या कहते हैं, जीत तेरी होगी, तो हम बोलेंगे जिटरी। पर वो पर्सन, सब तो कहते हैं जीत तेरी होगी, तेरी होगी, वो पर्सन कैसा रहता है ये बताओ, घबराया हुआ रहता है। तो जिटरी एक उसके अंदर की सिचुएशन है, सब जीत तेरी जीत तेरी कर रहे हैं चारों तरफ, लेकिन उस बंदे को क्या लग रहा है वो बंदा ही जानता है भाई। उसको बहुत ज्यादा नर्वसनेस फील हो रही होती है उस टाइम पर, वो घबराया हुआ होता है कि पता नहीं क्या होगा। अपोजिट में जाऊं तो बोलूंगी ट्रैंक्विल, शांत करना, है ना, घबराने के ऑपोजिट में हम जा सकते हैं ट्रैंक्विल। नेक्स्ट वर्ड है आपका राविश। राविश का मतलब क्या होता है? एनरैप्चर, एंथ्रोल करना, है ना। एंथ्रोल वर्ड भी बहुत आपको आता है। इसका मतलब होता है एकदम अट्रैक्ट ही कर लेना किसी को, है ना। वैसे इस पर्सनालिटी को आप जानते होंगे, रवीश, रवीश कुमार, जो ये बोलते हैं, जितने भी आपने देखा होगा इन्हें बोलते हुए, मैक्सिमम लोग, अधिकांश लोग इनकी आवाज से इतने प्रभावित हो जाते हैं कि एंथ्रोल हो जाते हैं कि यार कितना बढ़िया बोल रहा है, है ना। जैसे कि हमारे एक अमन राविश सर भी हैं, उनकी क्लास से भी जितने भी बच्चे उनसे पढ़ लेते हैं, पढ़ने के बाद ऐसी आदत, ऐसी लत पड़ जाती है कि सर से ही पढ़ना है, फिर किसी से पढ़ ही नहीं पाते, है ना। तो ऐसे उनसे रिलेट कर लो, कैसे भी रिलेट कर लो। तो राविश को आप यहाँ से रिलेट कर लीजिए। अगर रवीश कुमार को आप जानते हैं, रवीश कुमार जितने भी लोग उसका इंटरव्यू देखते हैं या फिर उनको सुनते हैं, सब क्या हो जाते हैं, इन्वॉल्व हो जाते हैं, एंथ्रोल हो जाते हैं उनके अंदर, है ना।
मुग्ध हो जाते हैं, अट्रैक्ट हो जाते हैं। Basically we can say that कि रैविश वर्ड जो है अट्रैक्शन से रिलेटेड है। ओके, हाँ, अच्छा मोटिवेशन करते हैं, ठीक है। अगला वर्ड देखेंगे मालेंगे। वर्ड को मैं ऐसे बोलने की बजाय बस मिलेंगे बोल दूं तो मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत है, क्या कहते हो? मैं इस वर्ड को ऐसे ही बोल रही हूँ, मिलेंगे मिलेंगे मिलेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है, पर स्पेलिंग ध्यान रखिएगा। आप कम-, कमेंट सेक्शन में एक बार जरूर लिख दें, स्पेलिंग को जरूर लिख दें। तो मालेंगे वर्ड का रिलेशन किससे होता है? मिलने से रिलेटेड होता है। मिक्सचर ऑफ मेडले मतलब मिश्रण कर देना, किसी चीज को मिला देना, मिक्सचर कर देना, मिला देना, उसको हम मिलेंगे वर्ड रिलेट करते हैं। अब देखिए बोलने में वो हिंदी जैसा ही वर्ड है, पर उसका इंग्लिश मीनिंग भी एग्जैक्टली हिंदी जैसा है, है ना। अब उल्टे में जाए तो सिंपल मिक्सचर नहीं कर रखा, एकदम सिंपल सिंपल रख दो, जैसे सिंपल सेंटेंस, कंपाउंड सेंटेंस, तो ऐसे जैसे कॉम्प्लेक्स, तो सिंपल से थोड़ा सा उसको मिला विला देना, कॉम्प्लेक्स कर देना, ऐसे आप इसको रिलेट कर सकते हैं। देखिए अब तक अगर आप अच्छे से पढ़ रहे हैं तो आपके सामने अभी आपकी, अ, क्वेश्चन आएंगे, उन्हें आपको सोल्व करना है, उनको आपको ही दूंगी। ये आपका वर्ड है, इसके बाद आपको क्वेश्चन देने वाली हूं आज की ही क्लास से। आज की क्लास के बाद आपको देखना है कि कौन से क्वेश्चन आपको आए और आपके कितने नंबर आए, ठीक है। वर्ड देखोगे एनिमोसिटी, रिलेट करो एनिमोसिटी कैसे बना। आजकल जो लोग हैं ना सिटी में, सिटी सिटी में जो लोग हैं, पीपल हैं, जो पर्सन है, भाई वो एनिमल हो चुके हैं, जंगली हो चुके हैं। एनिमल कहते हैं ना एकदम, क्यों कुत्ते बिल्लियों की तरह लड़ रहे हो, कुत्तों की तरह लड़ रहे हो, बिल्लियों की तरह लड़ रहे हो, तो इसका मतलब होता है जानवर प्रवृत्ति आ गई है लोगों के बीच। मैं बोल रही हूँ सिटी में एनिमोसिटी हो चुकी है लोगों के बीच ना, आ, प्यार की भावना, प्रेम की भावना वो तो गई साइड में, सब जानवर का रूप ले चुके हैं। जैसे डायलॉग भी कहते हैं ना कि जानवरों की तरह, जानवरों की तरह लड़ रहे हो, तो इसे कहेंगे एनिमोसिटी। एनिमोसिटी का रिलेशन हो गया हॉस्टिलिटी, दुश्मनी। हॉस्टल में भी क्या चलती है, गैंग बन जाते हैं अलग अलग, और क्या चलती है, दुश्मनी चलती है, है ना। ये वर्ड हमने देखा था एफ्यूड, डिफ्यूड, किस किस को याद है क्या होता है? फ्रेंड। अच्छा, एंटोनिम पे जाऊं तो क्या होगा, बेनेवोलेंस। बैन एक रूट वर्ड है, बैन का मतलब क्या होता है, बी ई एन, बैन का मतलब होता है गुड, तो जिसके अंदर वॉल मतलब इच्छा, विल, तो जिसके अंदर अच्छी इच्छा होती है उसे बेनेवोलेंस कहते हैं। हम उसे काइंडनेस भी कह सकते हैं, फ्रेंडलीनेस भी कह सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है आई थिंक। क्या कहते हो, रिवीजन करवाऊं?
रिवीजन करवाएं, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। एक बार मैं आपको एक बार रिवीजन करवा दूं जहां तक नहीं हुआ था वहां का, उसके बाद आपसे पूछ लेती हूँ क्वेश्चन। और शायद मैंने पढ़ा दिया था रेट्रीब्यूशन तक। अगले था हमारा शिवाजी। शिवाजी कैसे हैं? उदार भी हैं, बहादुर भी हैं। आप इन्हें कोर्ट से रिलेट कर लीजिए या फिर इन्हें ब्रेव कह दीजिए, दोनों ही सेंसेस में आपको ठीक रहेगा। कॉर्टियस कह लो या फिर ब्रेव कह लो, फेथफुल कह लो। नेक्स्ट वर्ड की तरफ जाती हूँ। वर्ड है हमारा फर्वेंट। फर्वेंट को कैसे रिलेट कर सकते हैं? सर्वेंट। हमें कैसे सर्वेंट अच्छे लगते हैं? एकदम डल डल तरीके के या फिर एनर्जेटिक? ऑब्वियसली एनर्जेटिक अच्छे लगते हैं कि जो आप कहें ना एकदम आपके सामने। तो फर्वेंट का रिलेशन किससे होता है? एंथुसियास्टिक से होता है, जोशीले से होता है, ठीक है। अगला वर्ड है क्राफ्टी। क्राफ्टी को हमने रिलेट किया था चालाक, जैसे कि लोमड़ी होती है, कनिंग। तो क्राफ्ट पर्सन जो एयरक्राफ्ट उड़ाते हैं भाई, उनको सीधा तो नहीं चल सकता, उनको तेज होना पड़ेगा, तेज होना पड़ेगा ना, पॉजिटिव नेगेटिव जो आपको कहना कह लीजिए। तो क्राफ्टी का मतलब आप नेगेटिव सेंसेस का तेज, क्लेवर भी बोल सकते हैं, कनिंग भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिएगा जिटरी। जब लोग ये कह रहे होते हैं ना जी तेरी होगी तेरी होगी, उस पर्सन से पूछ के देखो वो अंदर ही अंदर कितना नर्वस रहता है। तो जिटरी का रिलेशन किससे होता है? नर्वसनेस से, घबराया हुआ। ये रवीश कुमार है जिनकी आवाज से हर कोई पर्सन अट्रैक्ट हो जाता है, एंथ्रोल हो जाता है ना। एंथ्रोल मतलब अट्रैक्ट हो जाना, किसी से मिलकर भूल ही ना पाना उसे। अगला वर्ड देखेंगे, ये मेले में मिलेंगे, तो ये मिक्सचर मिलेंगे, मिश्रण से ही रिलेटेड वर्ड है, मिलेंगे मिक्सचर, राइट। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ती हूँ। वर्ड है हमारा एनिमोसिटी। एनिमोसिटी, सिटी के अंदर सब में क्या हो गए, जानवर हो गए हैं लोग, है ना, आपस में इतने बुरी तरीके से लड़ते हैं। तो एनिमोसिटी का मतलब होता है दुश्मनी। हॉस्टल में भी लड़ते हैं बच्चे, हॉस्टल में अपना अपना ग्रुप बना लेते हैं और आपस में लड़ाई दंगा शुरू हो जाता है, ठीक है। तो वर्ड है हमारा हॉस्टिलिटी। चलिए आप सभी तैयार हैं, अभी मैं आपको कुछ क्वेश्चन देती हूँ, आप उन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो मैं सीखूं, अ, समझ जाऊंगी कि आपने क्लास को अच्छे से सीखा है। चलिए लिखिएगा, वर्ड लिखते जाइए आपके सामने, ये आपका, आप मैच करिए इस टेबल को। आप मुझे बताइए फर्स्ट का आंसर क्या देना चाहिए मुझे? ए देना चाहिए, बी देना चाहिए, सी देना चाहिए, डी देना चाहिए, ई देना चाहिए। एकदम से आराम से अपनी कॉपी पे भी बना सकते हो, बाकी आप कमेंट सेक्शन में भी इनका आंसर दे सकते हैं। बताइए जैनी को मैं कहां पर लेके जाऊं? ये ट्रेन चली है रेड कलर की, कहां पर जाना है ये नहीं पता। जैनी आर्ग्यूमेंटेटिव पे जाऊं, क्लाउन पे कहूं, डायलमा कहूं, फियरफुल कहूं, कंफ्यूजन कहूं? देख लेती हूं आप लोग क्या आंसर दे रहे हैं। सब बच्चों ने बी आंसर दिया है, बहुत बढ़िया। Sneha, Bishmit, Adam, MRJ, Nisha, Hrithik, Mukesh, thank you Mukesh.
वेरी गुड, सबने बोला मैम जैनी को तो आप ले जाओ यहां पर, इस ट्रेन को तो मैं यहां ले गई। चलिए अब दूसरी ट्रेन चलाते हैं और ये चली हमारी ट्रेन पॉलेमिक की। बताइए सेकंड का आंसर क्या होगा? सेकंड के आंसर में आप लोग क्या भर रहे हैं? मैं साइड हो जाती हूँ, आप आंसर देख लीजिए। पॉलेमिक, फर्स्ट के आंसर के बाद पॉलेमिक की ट्रेन को कहां पर पहुंचाया जाए? जल्दी से जल्दी फटाफट। ये रोशन बहुत बढ़िया भाई है ना, अंकित, दीपक, एक रवीश कुमार भी आ गए हैं, कमाल है, रवीश कुमार जी भी मेरी क्लास देख रहे हैं। चलिए अगले का आंसर भी दे दिया है सबने, आंसर बिल्कुल सही दिया है कि ये आंसर होगा, बहुत सही। चलिए अब मैं चलती हूँ तीसरे वर्ड की तरफ, प्रीडिकामेंट। डिसीजन लेने से पहले आप सब क्या होते हैं, क्या होते हैं जल्दी? प्रीडिकामेंट, बहुत बढ़िया, बहुत जल्दी आंसर दो ना, मेरा वेट क्यों कर रहे हो आप, मैं तो सिखा चुकी हूँ आपको। तो प्रीडिकामेंट का आंसर देंगे। प्रीडिकामेंट क्या होता है? प्रीडिकामेंट का मतलब होता है मैम कंफ्यूजन से रिलेटेड, और कंफ्यूजन को आप, अब आप सोचेंगे मैम डायलमा भी कह सकता था, मैं तो कंफ्यूजन भी कह सकता था, कोई बात नहीं, आप एक मान लो, सी मान लो या ई मान लो, मैं ना ई मान लेती हूँ, ठीक है। नेक्स्ट बताइएगा, क्वांड्री, कौन सी डेयरी से दूध लाना है, आप क्या हो जाते थे? कंफ्यूज, डायलमा, अब इसको आप ये भी मान सकते हैं, ये भी आंसर बिल्कुल ठीक है। फिफ्थ का बताइएगा, टाइमरस का रिलेशन किससे है? टाइम बॉम्ब, एक ही वर्ड बचा कि जैसे जैसे वो टाइम बढ़ता रहता है आप उसमें हो जाते हैं फियरफुल। ठीक है, सबने ठीक बनाया है डायग्राम, मेरी तरह ही बनाया है, किसी ने उल्टा उल्टा तो नहीं कर दिया? बहुत सही, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बहुत सारे नंबर तो नहीं आ गए तुम्हारे? चलो अब नेक्स्ट बनाओ, मैं नहीं बताती, आप खुद से देखो। वेंडेटा, ड्रैब, रेट्रीब्यूशन, शिवलरस, फर्वेंट। बताइएगा मुझे फर्स्ट का आंसर क्या है। उधर उसको ए बी सी डी ई मान लो, जैसे कि लास्ट में माना था, और उसको मान के करिए। ऑर्डेंट बोले, शायद हो सकता है आपके लिए नया नाम, लेकिन कोई बात नहीं, अगर नहीं आए तो कोई दूसरा भर दो, उससे आप अपने आप मैचिंग कर लेंगे ना। डाउन कास्ट किसे कहेंगे, रिवेंज किसे कहेंगे, ऐसे करना शुरू कर दो। फिर फ्यूड किसे कहेंगे या फिर नोबल किसे कहेंगे, सबका आंसर मुझे चाहिए। सबसे पहले मुझे देंगे आप वेंडेटा। वेंडेटा का रिलेशन दे दिया सबने, बहुत बढ़िया, क्या बात है, शानदार, सब दे दे भाई, है ना। ये चार्ट रेट ये 700 क्यों चल रहा है जब 1400 1500 बच्चे ऐसे लाइव है, तो मतलब सबको दो ना यार, मैंने तो सबको पढ़ाया, मैंने ऐसा तो नहीं आधों को पढ़ाया, तो आप सबको ही आंसर लिख सकते हैं। पहले का आंसर आप लोग कहना चाह रहे हैं नोबल तो नहीं कह रहे हैं ये। सुप्रिया, रवीश, अदिति, आरजू, फातिमा जी क्या आंसर दे रहे हैं आप? सेकंड वाले पे जाइएगा, फर्स्ट का आंसर दिया जा रहा है वेंडेटा, वेरी गुड, सब आंसर दे रहे हैं मुझे मैम। आंसर होगा डी। ये ट्रेन हमारी चली वेंडेटा, वैन के ऊपर ना लड़ाई हुई थी ना, तो ये दुश्मनी से रिलेटेड है। देखिए जो बच्चे नहीं कर पा रहे या फिर जो अभी बाद में जुड़े हैं, तो अगर ये बच्चे कर सकते हैं, आप खुद कमेंट सेक्शन देख लीजिए, वो सही आंसर कर रहे हैं यार, वो कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते हैं? आप भी कर सकते हैं। ऐसा कोई काम नहीं है दुनिया में जो एक इंसान नहीं कर सकता है, वो सब कर सकता है, पर उसके अंदर ऐसा पैशन होना चाहिए कि yes I can do it. जब तक आपके अंदर नहीं, आपके सिर्फ देखने से कुछ नहीं होगा, बस आप देखे जा रहे हैं, कमेंट चलते जा रहे हैं, अरे यार बच्चे कैसे आंसर दे रहे हैं। बच्चों में कहीं अलग से दिमाग नहीं आया, खुदा ने हम, हम सबको एक जैसा बनाया। अगर वो आंसर दे सकते हैं, आप भी आंसर दे सकते हैं, तो आप ट्राई नहीं कर रहे बस, या फिर आपकी शिद्दत में कमी है। जब आप शिद्दत से किसी चीज को नहीं चाहते वो मिलेगी नहीं आपको, कभी भी नहीं मिलेगी, इतनी फालतू थोड़ा ना है, और एजुकेशन तो बिल्कुल भी नहीं। नेक्स्ट पर देखिएगा ड्रैब, रब को याद करते हैं हम। रब को कब याद करते हैं? जब हम क्या रहते हैं, नीरज से डाउन कास्ट। आंसर भी दे दिया है, सेकंड का आंसर दे दिया है सबने, आंसर दिया है मुझे सी, बहुत अच्छे। अगला आंसर मैं पढ़ूं उससे पहले बताओ, रेट्रीब्यूशन, रात में भूत, बताओ जल्दी जल्दी, सी का आंसर एस के पोल, मिर्जा जी, मिर्जा गालिब, मिर्जा गालिब जी एक शेर सुनाया जाए। आप यहां पर हैं, दूसरा अवतार ले लिया आपने, I am just joking. बहुत बढ़िया, चलिए बहुत बढ़िया, सब ने आंसर दे दिया और आप लोग सही आंसर दे रहे हैं। रेट्रीब्यूशन, रात को भूत आते हैं, क्या करने, रिवेंज लेने आते हैं ना। अगला देखते हैं, वर्ड है हमारे पास शिवाजी। शिवाजी कैसे थे? ऑर्डेंट थे, रिवांज, डाउनकास्ट तो हो गया, नोबल। अब आप पक्का कह रहे होंगे कि शिवाजी कैसे थे, नोबल। अब मेरे पास एक ही वर्ड बचता है, फर्वेंट। आपको नई vocabulary मिली है, कौन सी? ऑर्डेंट, फर्वेंट, ऑर्डेंट, जैसे कि सर्वेंट, एनर्जेटिक। आपको याद आ रहा होगा यहां से एनर्जेटिक, तो फर्वेंट बोले, ऑर्डेंट बोले, एनर्जेटिक बोले, एंथुसियाज्म बोले, लगभग सिमिलर वर्ड है, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए अब लास्ट स्लाइड की तरफ बढ़ती हूँ। आज के क्वेश्चंस में इसको और मिला दीजिएगा, हमारा काम हो जाएगा। बताइए मुझे, crafty, jittery, ravish, malign and last one animosity, इन सबको आप मैचिंग कर दीजिए। A B C D E, कौन सा वर्ड होगा?
देख लीजिए क्राफ्टी का रिलेशन किससे होता है। क्राफ्टी में हमने देखा था ना किससे रिलेटेड था, क्राफ्ट पर्सन कैसे होने चाहिए। आंसर दे दिया है सबने, बहुत बढ़िया। क्राफ्टी का रिलेशन आप मुझे बता रहे हैं कनिंग से, बहुत अच्छे। जो जो इतनी फास्ट आंसर दे रहे हो ना, मतलब आप लोग कमाल कर सकते हो। सिर्फ आपने सुना है, ऑब्वियसली नए वर्ड होंगे आपके लिए, मुझे एक बार बता भी दीजिएगा कि नए वर्ड थे क्या, और आपने सीखा है, और अगर आपको समझ में आया तो इस लाइक के बटन को प्रेस करके थम्स अप मुझे सेंड करिए। यस मैम, नए थे, आपने सिर्फ क्या मुझसे सुन के सीख लिए हैं, सिर्फ सुन के सीख लिए हैं। तो देखिए जब हम कंसंट्रेशन से काम करते हैं तो हमें सब याद रहने लग जाता है। बहुत सही आंसर, बिल्कुल सही है आपका। जिटरी का और मुझे आंसर बताइए क्या होता है जिटरी। जीत तेरी होगी, सब तो कह रहे हैं जीत तेरी होगी। उस बंदे का हाल पूछ लो भाई, उस बंदे को क्या है, उस बंदे को ना अंदर ही अंदर एंथ्रोल हो गया है, अनईजी फील हो रहा है, एवर्सन फील हो रहा है, मिक्सचर फील हो रहा है। ये तो नहीं है मैम, मिक्सचर विक्सचर तो नहीं होगा, एंथ्रोल भी नहीं होगा, एंथ्रोल वर्ड भी हमने पढ़ा था। अनईजी फील होता है उसको ना, जीत तेरी होगी, पर वो कैसा फील करता है, नर्वस फील करता है। तो आपने बी आंसर लगाना चाहिए था। इसके अलावा अगले वर्ड की मैं बात करती हूँ, वर्ड है रैविश। रैविश क्या कर देता है, अपनी सारी बातों से एंथ्रोल कर देता है। तो वर्ड आपने लगाया होगा ए इसका आंसर। अब मिलेंगे वर्ड तो सबने ठीक लगाया होगा, mixture. And the last one is animosity. Animosity का मतलब हॉस्टिलिटी, दुश्मनी से था, पर आपको एक नया वर्ड मिल जाता है अवर्जन। अवर्जन का भी मतलब होता है इस वर्जन को मैं पसंद नहीं करता, अवर्जन करता हूं। तो पसंद ना करना, दुश्मनी करना, कोई चीज आपको अच्छी नहीं लगती तो उसको क्या बोलते हैं, अवर्सन बोलते हैं। मुझे बताइएगा आपने इतनी सारी vocabulary सीखी, आपने क्या क्या कितना कुछ अभी सीखने के बाद आपके कितने परसेंट नंबर है, क्या आपने सब कुछ ही ठीक कर दिया है या कुछ गड़बड़ है? सब कुछ ठीक है, एक बार मुझे बताइएगा। यस मैम, ऑल क्लियर, कोई टेंशन, कोई word? No ma'am, everything okay, hundred percent, बहुत बढ़िया, superb, thank you so much. Hundred percent. बहुत सारे बच्चों का कहना है कि उनके हंड्रेड परसेंट मतलब उनको सब याद है, तो वो अलग से नहीं उतरे ना, आसमान से नहीं उतर कर आए हैं, अलग से उनको दिमाग भी खुदा ने ज़्यादा नहीं दे दिया, तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। तो वो भी आपके ही जैसे हैं, जितने भी बच्चे इस वीडियो को देखते हैं तो बाद में भी देखते हैं, तो ऐसा मत सोचा करें कि चलो आंसर क्या देना, आंसर देना होता है, आप खुद चेक नहीं करेंगे, अपना जजमेंट खुद नहीं करेंगे तो कोई और क्या करेगा। ठीक है, चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको सैटरडे को रात को नौ बजे। तब तक के लिए bye bye, see you, good night to all of you.